नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम बादाम से पेड़े बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए हमने एक कटोरी बादाम ले लिए हैं। इनको हम पानी में तीन चार घंटे भिगोकर रख देंगे। अगर आपको सुबह मिठाई बनानी है तो आप शाम को ही बादाम को भिगोकर रख दें, जिससे इसका छिलका आसानी से निकल जाएगा। हमने बादाम को तीन चार घंटे भिगो लिया है। अब हम इसको एक घंटा गर्म पानी में भिगो कर रख देंगे। गर्म पानी में भिगोने से छिलका जल्दी उतरकर तैयार हो जाता है। अब हम दो बाउल लेंगे, उनमें एक में हम छिलके रखेंगे और एक बाउल में बादाम को छील कर रख लेंगे। इस तरह से हम बादाम को छीलेंगे, हाथ से छील लें या फिर चाकू से आप छील सकते हैं। बादाम दो तरह के होते हैं, आप कोई सा भी बादाम मिठाई बनाने के लिए ले सकते हैं। हमने इनके छिलके अलग कर लिए हैं और बादाम अलग कर लिया है। अब हम बादाम को गर्म पानी में भिगो कर रखेंगे, जिससे ये और फूल जाए। हमने थोड़ा सा पानी गर्म लिया है, उसमें हमने छिले हुए बादाम भिगो दिए हैं। अब हम आधा कटोरी दूध लेंगे। दूध में हम केसर डालकर उसको थोड़ी देर के लिए रख देंगे। अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप दूध को ऐसे ही ले लें। दूध ना ज़्यादा गर्म हो ना ठंडा। इस तरह से हमने इनको भिगो कर रखा था। अब हम इनको एक मिक्सी जार में लेकर उसमें डालकर और दूध डालकर इनको पीस लेंगे। थोड़ा थोड़ा दूध डालें जिससे यह आसानी से पीसकर तैयार हो जाए। हम इनका एक महीन पेस्ट बना लेंगे। दूध हम दो तीन बार थोड़ा थोड़ा करके डालें। बादाम की मिठाई बनकर खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसके पेड़े, लड्डू या बर्फ़ी कुछ भी बना सकते हैं। हमने इनको एक मिक्सी जार में डाल लिया है और उसमें हम थोड़ा सा दूध डालकर इसको पीसेंगे। इसका हमको महीन पेस्ट बनाना है, इसीलिए हम थोड़ा थोड़ा दूध डालें और चम्मच की हेल्प से इसको बीच बीच में चला लें। अच्छी तरह से इसको हम पीस कर तैयार करेंगे। हमने बादाम को पीस लिया है और एक कटोरी हम पिसी हुई चीनी लेंगे। इस तरह का पेस्ट बनाकर आप तैयार कर लें।
अब हम गैस जलाकर उस पर एक कढ़ाई रखेंगे और उस कढ़ाई में हम दो चम्मच देसी घी डाल लेंगे। देसी घी हमने डाल लिया है। अब हम इसको पिघलने देंगे। जब घी पिघल जाएगा, हम इसमें बादाम का पेस्ट डाल देंगे। अब हम इसमें घी पिघलने पर पेस्ट को डालेंगे और इसको बराबर चलाते रहेंगे, जिससे ये पेंदी में ना लगे। इसलिए हमने सभी पेस्ट इसमें डाल लिया है और इसको हम लगातार इस तरह से चलाएँगे। घी भी इसीलिए डाला जाता है कि ये कढ़ाई में ना लगे। अब हम एक कटोरी पिसी हुई चीनी लेंगे और उसको इसमें मिला लेंगे। हमने चीनी को इसमें डाल लिया है। अब हम अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे। चीनी को मिक्स करने के बाद ये पतला हो जाएगा। फिर हम इसको लगातार गैस पर, मीडियम गैस पर चलाते हुए लगातार इसको रोस्ट करेंगे। इस तरह से हम इसको चलाते रहेंगे और गैस को मीडियम ही रखेंगे। जब ये कढ़ाई छोड़ने लगेगा तब ये तैयार हो जाएगा। अगर आपको मेरे ये पेड़े पसंद आए, like करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe करें और आप इनको बनाकर ज़रूर देखें। आपको ये कैसे लगे आप comment करें। इस तरह से हम इन्हें चलाएंगे। ये खाने में टेस्टी और हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं। दिमाग भी तेज होता है। इस तरह से अब ये थोड़ा थोड़ा कढ़ाई छोड़ने लगा है। लगातार चलाते हुए हमने इसको इस तरह से इसका पानी सुखा लिया है। अब ये बनकर तैयार हो गया है। इसने कढ़ाई भी छोड़ दी है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। इसको इस तरह से हमने एक पेस्ट के रूप में तैयार कर लिया है।
अब ये बनकर तैयार हो गया है। ठंडा होने पर ये थोड़ा कड़ा हो जाएगा, इसीलिए अब इसमें हम एक थाली में जमा सकते हैं घी लगा के बर्फ़ी बनाने के लिए, लेकिन हम पेड़े बनाएंगे, इसीलिए हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। हमने गैस को बंद कर दिया है और कढ़ाई को नीचे उतार लिया है। अब हम इसको एक प्लेट में करेंगे और हम थोड़ा-थोड़ा मिश्रण लेकर peda बनाएंगे। आप peda छोटा या बड़ा कैसा भी बना सकते हैं। एक बराबर हमने peda बना लिया है। अब हम इन पर एक-एक बादाम लगा देंगे। इस तरह से हमने बादाम लगाकर इसको सजा लिया है। अब हम इसको एक सर्विसिंग प्लेट में रखकर सर्व करेंगे। Badam ke pede बनकर तैयार हो गए हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं।